How to export construction material, construction material India से कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, कितना एक्सपोर्ट कर सकते हैं, कहाँ एक्सपोर्ट हो रहा है, कितना एक्सपोर्ट हो रहा है, पूरा डिटेल रिसर्च आपके लिए लेके आए हैं। आपने थंबनेल पे बिल्कुल सही पढ़ा कि इससे आप 8 लाख रुपए आसानी से कैसे कमा सकते हैं। पूरा एक एक डिटेल कैलकुलेशन आपके लिए लेके आए हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ध्यान से जरूर देखिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajeev Saini, international business trainer and motivational speaker. दोस्तों मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल जहां पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट की नॉलेज को हम क्रिटिकल नहीं सिंपल बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम यही देख लेते हैं कि जो मटेरियल है constructionmaterial, किस टाइप का constructionmaterial ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है, तो देखिए सरिया जिसको बोलते हैं TMT बार, सरिया भी एक्सपोर्ट होता है, या फिर बाकी और सीमेंट हो गया या और दूसरे दूसरे जो प्रोडक्ट है वो भी एक्सपोर्ट होते हैं। हम आज एक TMT बार की ही बात करते हैं, यानी सरिये की बात करते हैं कि कहाँ एक्सपोर्ट हो रहा है और कितना एक्सपोर्ट हो रहा है और हम इससे कितना पैसा बना सकते हैं। अगर मैं गवर्नमेंट की बेनिफिट्स की बात करें कि गवर्नमेंट भी चाहती है कि इंडिया से ज़्यादा से ज़्यादा TMT बार या constructionmaterial ज़्यादा एक्सपोर्ट हो। यस, इंडियन गवर्नमेंट भी चाहती है और इसीलिए आपको दे रही है गवर्नमेंट के बेनिफिट्स। तो गवर्नमेंट बेनिफिट में सबसे पहले पायदान पे आता है DBK, duty drawback, जो कि आपको custom द्वारा दिया जाता है। यहां पे आपको मिल रहा है सीधा 1.6%, 1.6% of your commercial invoice value. आपका जितना भी कॉमर्शियल इनवॉइस वैल्यू है, 5 लाख है, 10 लाख है, 20 लाख है, 25 लाख है, 15 लाख है, जितना भी बड़ा आपका कॉमर्शियल इनवॉइस वैल्यू है, सीधा सीधा उसका 1.6% आपको DBK मिल रहा है, जो कि आपको custom द्वारा दिया जाता है। अगर मैं IES की बात करूं, यानी इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम, तो वो आपको 3% मिल रहा है अगर आप MSME में रजिस्टर्ड है, और अगर आप MSME में रजिस्टर्ड नहीं है यानी मर्चेंट exporter हैं तो आपको 0% मिल रहा है। अगर मैं RODTP की बात करूं, यानी रोड टेप, जो कि पहले MEIS था, यानी जो आजकल हो गया रोड टेप, यानी remains of duties and taxes on export product, January 2021 से रोड टेप हो गया, तो रोड टेप आपको यहाँ पे मिल रहा है सीधा सीधा 1.1%, 1.1% of your FOB value, free on board value. जितना भी आपका फ्री ऑन बोर्ड वैल्यू 10 लाख है, 15 लाख है, 20 लाख है, 18 लाख है, 15 लाख है, जितना भी है उसका सीधा सीधा आपको 1.1% स्क्रिप्ट मिल जाती है RODTP की, रोड टेप की। अगर मैं नेक्स्ट बात करूं, उससे पहले बता दूं बेसिकली जो हमारा ट्रेनिंग होता है ऑनलाइन भी होता है, ऑफलाइन भी होता है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें आपको सिखाते हैं कि आप बायर कैसे फाइंड करते हैं, बायर को वेरीफाई कैसे करते हैं, कोई पार्टी फ्रॉड तो नहीं, उसको कैसे आप आइडेंटिफाई करते हैं, पेमेंट टर्म क्या होता है, इनको टर्म क्या होता है, मेरे से पेमेंट टर्म क्या है, custom क्लियरेंस कैसे होता है, जो पूरा 17 सालों में हमने सीखा है पूरा आपको डिटेल में सिखाते हैं। आपको 100% ट्रेंड करने की गारंटी रहती है और ट्रेनिंग के बाद आपके पास में हेल्प डेस्क सपोर्ट भी रहता है, जिसका आप यूज कर सकते हैं लाइफ टाइम। अगर हम बात करें कि किस किस तरीके से आप इससे पैसा कमा सकते हैं, इससे 7 लाख रुपए आप कैसे कमाएंगे, पूरा डिटेल में यहाँ पे आपके लिए मैं कैलकुलेशन लेके आया हूँ। एक एक चीज आपको बताऊंगा, पूरा मैंने आपके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है आपका टाइम सेव करने के लिए। 7 लाख रुपए आप इससे कैसे कमाएंगे।
सो जब आप इसको बाय करते हैं इंडिया में, जब आप इसको बल्क क्वांटिटी में बाय करते हैं तो 50 रुपये से लेके 48 रुपये से लेके 56 रुपीज़ तक का भाव चल रहा है इंडियन मार्केट में। अगर मैं इसको 48 रुपीज़ का ही लेके चलता हूं और मैं एक कंटेनर खरीदता हूं 25 टन का, तो मुझे 12 लाख रुपए देना पड़ता है और 12 लाख रुपए में मैं 1 लाख रुपए वो ऐड कर लेता हूं जो कि मेरा लोडिंग अनलोडिंग का खर्चा, लोकल ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा, CHA का खर्चा, custom क्लियरेंस का खर्चा, लोकल इंश्योरेंस का खर्चा, ये जो चुटर मुटर खर्चे होते हैं ये मैं 70 से 80 हज़ार रुपये होता है, लेकिन मैं इसको ईजी कैलकुलेशन के लिए 1 लाख रुपीस लिख लेता हूं। तो 12 लाख रुपए प्लस 1 लाख ही हो गया मेरा 13 लाख रुपीस। और अभी देखिए हेलो, गवर्नमेंट के बेनिफिट्स भी आपको मिलने वाले हैं, तो गवर्नमेंट के बेनिफिट्स भी आप फाइनल बाइंग प्राइस से माइनस कर सकते हैं अभी इनिशियली। सो गवर्नमेंट के बेनिफिट आपको क्या मिल रहे हैं, GST 18% लगता है, RODTP मिल रहा है और DBK आपको मिल रहा है। तो गवर्नमेंट बेनिफिट्स टोटल कितने मिल रहे हैं, टोटल गवर्नमेंट बेनिफिट मिल रहे हैं 20.7%, 20.7%। उसको अगर इंडियन रुपीस में बात करूं, उसको मॉनेटरी फॉर्म में बात करूं, तो आपको 2.48 लाख रुपीस यानी 2,48,000 रुपए गवर्नमेंट के बेनिफिट्स आपको मिल जाते हैं। अगर मैं बात करूं टोटल फाइनल बाइंग प्राइस क्या हो गया, बाइंग प्राइस हो गया आपका 13 लाख यानी 12 लाख प्लस 1 लाख 13 लाख माइनस 2.48 लाख, ये हो गया 10.51 लाख, 10.5 लाख रुपए का आपका ये कंटेनर बन गया फाइनल बाइंग प्राइस। अब इसको जब सेल करते हैं तो सेल किस रेट पे हो रहा है, तो बेसिकली ये हो रहा है 70 से 75 रुपए पर केजी के भाव से ये जा रहा है। तो अगर हम 70 रुपए भी लेके चलते हैं और एक कंटेनर आप वहां पे सेल करते हैं आपका FOB price, तो आपको 17.5 लाख रुपए मिलता है। कितना मिलता है, 17.5 लाख रुपए। तो फाइनल अब इसका सेविंग कितना हो गया यानी नेट प्रॉफिट कितना हो गया वो बताइए। तो नेट प्रॉफिट आपका यहाँ हो गया 17.5 लाख माइनस 10.5 लाख, ये हो गया 6.98 लाख यानी लगभग 7 लाख रुपए। 7 लाख रुपए एक कंटेनर से आप आसानी से कमा सकते हैं। बस ये है कि वीडियो आप यहाँ के पूरा देखिए, तब आप इससे पूरा पैसा कमा सकते हैं। अगर मैं नेक्स्ट बात करूं कि इसको एक्सपोर्ट करना कहाँ है वो आप पहले बताइए। सो इसमें एक्सपोर्ट करना कहाँ पर है, उसमें पांचों कंट्री में सबसे पहले पायदान पे आता है USA, United State of America, जो हमेशा राजा की तरह इंपोर्ट करता है और एक्सपोर्ट भी करता है। तो USA 1.97 billion US dollar का पर ईयर खरीद रहा है सरिया, TMT bar, construction material. Second number की बात करें तो फ्रांस आता है, फ्रांस 1.39 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर खरीद रहा है सरिया। अगर मैं थर्ड नंबर की बात करें तो थर्ड नंबर पे यहाँ जर्मनी आता है जो कि यूरोपियन यूनियन का मेंबर है। वह यूरोपियन यूनियन का मेंबर जर्मनी भी 1.17 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर खरीद रहा है सरिया, TMT बार। अगर मैं फोर्थ नंबर की बात करूं, फोर्थ नंबर पे यूके आता है, यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड किंगडम भी 679 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है सरिये का।
अगर मैं बात करूं सऊदी अरबिया का, सऊदी अरबिया भी 540 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है सरिये का, टीएमटी बार का, और गल्फ कंट्री में और भी डिमांड है। अगर मैं बात करूं नेक्स्ट एचएस कोड की, तो एचएस कोड इसका हो जाता है, चैप्टर में आता है 73 नंबर चैप्टर में आता है और सब चैप्टर इसका 08 होता है, तो इसका एचएस कोड बन जाता है 73 यानी 73089098। इसको आप इजीली रिसर्च कर सकते हैं। अगर मैं एक्सपोर्ट प्रोसेस की बात करूं तो सभी प्रोडक्ट के लिए लगभग एक्सपोर्ट प्रोसेस सेम होता है कि पहले आपको प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है, जो कि हमने प्रोडक्ट आज सेलेक्ट कर लिया construction material TMT bar. So basically second number पे आप आता है कि आपको बायर फाइंड करना है। जो टोटल आपको 15 मेथड्स बताए जाते हैं ट्रेनिंग में बायर को फाइंड करने के लिए, वो सारे आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कीजिए। या फिर कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा है, या फिर आप कुछ करना भी नहीं चाहते, आपके पास आपने ट्रेनिंग भी नहीं लिया, तो आप डायरेक्ट आपके पास में पैसे हैं तो पैसा फेंको, तमाशा देखो। आप इसमें वोल्जा का डाटा ले सकते हैं। हमने भी वोल्जा का ही सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है। वोल्जा आपको आपका अच्छा सब्सक्रिप्शन देता है। वोल्जा में आपको जेन्युइन बायर मिलते हैं। सो जब आपको बायर मिल गए, अब आपको बायर को वेरीफाई करना है कि भाई ये कोई पार्टी जो है वो फ्रॉड तो नहीं है। और जब आपने बायर को वेरीफाई कर लिया, अब आपको बायर को कन्विंस करना है कि जो आपने why should I buy from you, इस सब क्वेश्चन का आंसर जब आपको मिलता है, जो हम अपनी ट्रेनिंग में सिखाते हैं, वो सारे सीक्रेट्स आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कीजिए। और फिर इसमें आ जाएगा आपको 100% एडवांस। और जब आपको पैसा आ जाएगा तो उसका कर दीजिए आप बीआरसी, बैंक रियलाइजेशन सर्टिफिकेट, जो आजकल होने लगा EBRC, electronic bank realisation certificate. अगर EBRC आप नहीं करते तो आपको जो कि एक्सपोर्ट प्रोसेस का लास्ट एक्टिविटी, लास्ट प्रोसेस है, वो अगर आप नहीं करते तो RBI से आ जाएगा आपको लेटर, तो RBI से आ जाएगा आपको नोटिस। तो आपको वैसा नहीं करना, सही सही काम करना है, सही तरीके से काम करना है, तो आपको EBRC करना ही करना है। अब आप बोलोगे सर इसका प्राइस क्या रहता है? 75 रुपये से लेके 2000 रुपये तक भी लोग इसका चार्ज करते हैं। मतलब कौन? बैंक चार्ज करता है, and it is purely negotiable. Bank के साथ आप इसको निगोशिएट कर सकते हैं। अगर मैं नेक्स्ट बात करूं एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल की, सर इसमें EPC क्या लगता है? सो इसमें EPC लगेगा प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल, जिसका प्राइस जो है डिफरेंट डिफरेंट प्राइस आपको मिलता है। 5000 रुपये से लेके आप इसको 30,000 तक, 2 लाख रुपए तक भी बेसिकली इसका एक्सपोर्ट, इसका आपको EPC का जो है RCMC registration का मेंबरशिप सर्टिफिकेट मिलता है, उसको आप आसानी से ले सकते हैं। अगर मैं टॉप कंप्यूटर के बात करूं कि सर वो कौन कौन सी कंट्री जिसके साथ में हमारा प्राइसिंग एंड क्वालिटी का कंपटीशन होने वाला है, तो उसमें वो टॉप 5 कंट्रीज कौन कौन सी, उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है चाइना। चाइना जबरदस्त क्वांटिटी का स्टील में भी एक्सपोर्ट कर रहा है और TMT बार में भी एक्सपोर्ट कर रहा है। तो चाइना 5.04 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर एक्सपोर्ट कर रहा है TMT बार का। सेकंड नंबर पे इटली आता है, इटली भी 4.72 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर TMT बार का यानी constructionmaterial का एक्सपोर्ट कर रहा है। अगर मैं स्पेन की बात करूं, स्पेन भी 3.3 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर एक्सपोर्ट कर रहा है। अगर मैं बात करूं फोर्थ नंबर पे, we are the fourth largest exporter of सरिया TMT बार, मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि हम चौथे नंबर पे आते हैं। We are the world fourth largest exporter of सरिया TMT bar. Construction material में जो लोग काम कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि हम टोटल हम कितना एक्सपोर्ट कर रहे हैं, 1.02 बिलियन डॉलर का हम लोग एक्सपोर्ट कर पा रहे हैं। फिफ्थ नंबर की बात करें कि फिफ्थ नंबर पे कौन आता है, फिफ्थ नंबर पे जर्मनी आती है। जर्मनी भी 861 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर एक्सपोर्ट कर रहा है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आई जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए, हर उस इंडियन को शेयर कीजिए जो कि जॉब करा बिजनेस में आना चाहता है, जॉब करा डायरेक्ट इंटरेस्ट मार्केट में आना चाहता है। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी में अगर कुछ छूट गया, कुछ रह गया, कुछ आप उसमें एडिशनल वैल्यू ऐड करना चाहते हैं तो हम इंतजार करेंगे आपका कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे आपको चाहिए वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में आप सजेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपके कमेंट में भी अपनी दिल की गहराइयों से रीड करता हूँ, उनको समझता हूँ, सीखता हूँ और उनसे बेसिकली इंप्लीमेंट करने की भी कोशिश करता हूँ और आपके सजेशन भी हम इंप्लीमेंट जरूर करते हैं। और हमेशा की तरह से खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ग्रो करते रहिए और इंडिया का एक्सपोर्ट बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए। Let's do export together. Thank you, thank you very much.
Subscribe our channel and hit the bell icon for all notifications. Thank you.